नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9news और आपके साथ मैं हूं क्रांति सिंह। आपको बता दें कि राजस्थान संकट पर cm ashok gehlot को पर्यवेक्षकों ने क्लीन चिट दे दी है। जी हां, आपको बता दें कि पर्यवेक्षक मल्लिकार्जुन खड़गे और अजय माकन ने ये रिपोर्ट sonia gandhi को सौंप दी है। मंत्री और विधायक शांति धारीवाल, प्रताप सिंह खचारियावास, कांग्रेस नेता धर्मेंद्र राठौड़ के खिलाफ कार्रवाई की अनुशंसा हुई है। आपको बता दें कि राजस्थान राजनीतिक संकट पर कांग्रेस के पर्यवेक्षक ने रिपोर्ट sonia gandhi को भेज दी है। इस रिपोर्ट में सियासी संकट के लिए ashok gehlot को जिम्मेदार नहीं ठहराते हुए क्लीन चिट देने की बात सामने आई है। साथ ही पर्यवेक्षकों से अलग दूरी बैठक बुलाने वाले प्रमुख तीन नेताओं के खिलाफ अनुशासनात्मक कार्रवाई की सिफारिश की गई है। मंत्री और विधायक Shanti Dhariwal, chief whip doctor Mahesh Joshi, Congress नेता धर्मेंद्र राठौड़ के खिलाफ कार्रवाई की अनुशंसा हुई है। इनको कारण बताओ नोटिस भी भेजा गया है। रिपोर्ट में ashok gehlot को क्लीन चिट की बात सामने आई है। तकनीकी तौर पर पर्यवेक्षकों ने उन्हें घटनाक्रम के लिए कहीं जिम्मेदार नहीं बताया। धारीवाल, खचारियावास और धर्मेंद्र राठौड़ के अलावा कुछ और नेताओं के नाम इस लिस्ट में हो सकते हैं जिनके खिलाफ कार्रवाई की अनुशंसा की गई है। नौ पन्नों की रिपोर्ट में सिलसिलेवार ढंग से प्रभारी और पर्यवेक्षकों ने पूरे राजनीतिक घटनाक्रम को बताया है। पूरी रिपोर्ट दो भागों में है। पहले भाग में पूरा घटनाक्रम बताया गया है, दूसरे हिस्से में अनुशासनात्मक कार्रवाई की सिफारिश हुई है। आपको बता दें कि शांति धारीवाल, महेश जोशी और धर्मेंद्र राठौड़ के खिलाफ कारण बताओ नोटिस जारी हुआ है। पार्टी के हित के लिए खिलाफ काम करने के लिए ये नोटिस जारी किया गया। इसमें ये बात का भी जिक्र है कि विधायक दल की बैठक के पहले पैरेलल बैठक करने वाले नेता ashok gehlot के करीबी है। राजस्थान में कांग्रेस विधायक sachin pilot को सीएम बनाने का विरोध कर रहे थे। विरोध को खत्म करने के लिए कांग्रेस आलाकमान ने मल्लिकार्जुन खड़गे और अजय माकन को पर्यवेक्षक बनाकर भेजा था, लेकिन विधायकों ने पर्यवेक्षकों की बात मानने से इनकार कर दिया था। साथ ही अजय माकन पर sachin pilot के लिए लॉबी करने का आरोप लगाया गया था। gehlot गुट के विधायकों ने कैबिनेट मंत्री शांति धारीवाल के घर एक बैठक भी बुला ली थी। इस मीटिंग में संसदीय कार्य मंत्री शांति धारीवाल के साथ चीफ व्हिप डॉक्टर महेश जोशी भी शामिल थे। gehlot के समर्थन में विधायकों के इस्तीफे की बात सामने आई थी, लेकिन अब कई विधायक इस्तीफे की बात से इनकार कर चुके हैं। ये भी कह रहे हैं कि उनको उस मीटिंग में धोखे से बुलाया गया। इस मीटिंग पर पर्यवेक्षकों ने आपत्ति जताई थी। इन्हीं नेताओं के खिलाफ अब कार्रवाई की सिफारिश की गई है। सोमवार शाम को दिल्ली आकर मल्लिकार्जुन खड़गे और अजय माकन sonia gandhi से मिले थे। यहाँ sonia gandhi ने दोनों से लिखित रिपोर्ट देने को कहा था। खड़गे और माकन ने बताया कि विधायकों ने उनके सामने तीन शर्त रखी है। पहली ये कि उन्नीस अक्टूबर के बाद राजस्थान सीएम पर फैसला हो, मतलब कांग्रेस अध्यक्ष पद के चुनाव के नतीजे आने के बाद। दूसरी शर्त थी कि कांग्रेस विधायकों से ग्रुप में एक साथ बात की जाए, उनसे अलग अलग बात ना हो। तीसरी शर्त थी कि राजस्थान में सीएम गहलोत कैंप का होना चाहिए। यहाँ पायलट का सीधा सीधा विरोध करने को देखने को मिला था। गहलोत गुट के ज्यादातर विधायक पायलट के खिलाफ है। उनका कहना है कि पायलट ने गहलोत सरकार को उखाड़ फेंकने की कोशिश की थी, इसीलिए उनको सीएम नहीं बनने दिया जा सकता है। आपको बता दें कि राजस्थान संकट की वजह से अध्यक्ष पद रेस से अशोक गहलोत बाहर हो सकते हैं, ऐसा कहा जा रहा था। लेकिन अब खबरें है कि कांग्रेस अध्यक्ष चुनाव लड़ने के मामले में गहलोत वेट एंड वॉच की स्थिति में अगर सोनिया गांधी का निर्देश मिलेगा तो वो कांग्रेस अध्यक्ष चुनाव का नामांकन करेंगे। इस बीच सोनिया गांधी ने अनुशासन कमेटी के अध्यक्ष ए के एंटनी को भी बुलाया। लेकिन देखिए, इस पूरी रिपोर्ट के जरिए ये बात तो बिल्कुल साफ हो रही है कि यहाँ पर जिस हिसाब से कोशिश की जा रही थी, अब उस पर रोक लगाती हुई सोनिया गांधी नजर आ रही है। देखिए, सोनिया गांधी को लेकर के देखा जा रहा था कि वो बेहद ही चुप्पी साधी हुई बैठी हुई थी, लेकिन अब जिस हिसाब से वो अलर्ट मोड पर काम कर रही है, कांग्रेस के लिए उससे ये बात साफ हो चुकी है कि आने वाले समय में वो पूरे मामले में अपनी और भी ज़्यादा अलर्टनेस दिखाती हुई नजर आएगी। फिलहाल अशोक गहलोत को क्लीन चिट तो मिल गया, लेकिन उनके करीबियों पर एक बड़ी कार्रवाई भी यहाँ पर सोनिया गांधी करती हुई नजर आई। फिलहाल हमारे आज की इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए SPN9news.